8 मार्च 2024 महाशिवरात्रि का महापर्व। इस दिन शिवलिंग पर ऐसा जल भूल कर भी मत चढ़ाना, पूरा घर कंगाल हो जाएगा, घर में गरीबी आ जाएगी। अतः पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक ध्यान से जरूर देखें। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार जिस घर में शिवलिंग स्थापित होता है और सुबह शाम विधि विधान से उसकी पूजा अर्चना होती है तो वहां स्वयं Mahadev निवास करते हैं। वह स्थान काशी तीर्थ के समान होता है। लेकिन यहां शिवलिंग स्थापना के बारे में कुछ प्रमुख जानकारी होना बहुत आवश्यक है। जैसे घर के पूजा स्थल पर तीन इंच से बड़ा शिवलिंग नहीं होना चाहिए। घर में स्थापित शिवलिंग की प्राण प्रतिष्ठा नहीं करनी चाहिए। शिवलिंग के पास नंदी और सर्प नहीं होने चाहिए। लेकिन माता पार्वती, भगवान गणेश, कार्तिकेय, त्रिशूल और डमरू अवश्य होने चाहिए। घर में स्फटिक, पारद या नर्मदेश्वर शिवलिंग अत्यंत उत्तम होते हैं। लेकिन अगर आप अपने घर में शिवलिंग स्थापित करना चाहते हैं तो रोज सुबह शाम नियम से शिवलिंग की पूजा करना और शिवलिंग का जल से अभिषेक करना अनिवार्य होगा। अगर आप सुबह शाम शिवलिंग की पूजा नहीं कर सकते, जलाभिषेक नहीं कर सकते, तो जरूरी नहीं है कि आप घर में शिवलिंग स्थापित करें। आप पास के किसी शिव मंदिर में जाकर के भी शिवलिंग की पूजा कर सकते हैं। सोमवार का दिन भगवान शिव का दिन है। साथ ही शिवरात्रि, प्रदोष एवं सावन का महीना भगवान शिव को अत्यंत प्रिय है। शिवलिंग पर शीतल जल से अभिषेक करने से भगवान शिव अत्यंत प्रसन्न होते हैं, क्योंकि भगवान शिव को शीतल जल अत्यंत प्रिय है। तभी सावन का महीना भगवान शिव से जुड़ा हुआ है, क्योंकि सावन के महीने में नदियां और तालाब सब भरे हुए होते हैं, कहीं कोई पानी की कमी नहीं होती। लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ सावन के महीने में ही हमें शिवलिंग का अभिषेक करना है। शिवलिंग का अभिषेक हमें रोज करना चाहिए। लेकिन शिवलिंग पर कभी भी ऐसे जल से अभिषेक मत करना जिससे शिव नाराज हो जाए, क्योंकि Mahadev जितनी जल्दी प्रसन्न होते हैं उतनी ही जल्दी क्रोधित भी हो जाते हैं। और अगर Mahadev एक बार क्रोधित हो गए तो उसका नुकसान हमें जीवन भर भुगतना पड़ता है। अतः ध्यान रहे, इस महाशिवरात्रि पे शिवलिंग पर ऐसा जल भूल कर भी मत चढ़ाना। तो चलिए जान लेते हैं कि किस प्रकार का जल शिवलिंग पर नहीं चढ़ाना चाहिए। पहली बात, अगर आप महाशिवरात्रि के दिन शिवलिंग का अभिषेक करने के लिए मंदिर में जाते हैं तो शिव महापुराण में कहा गया है कि भगवान शिव को मंदिर का लोटा उठाकर उसमें मंदिर का ही जल भरकर कितना भी जल शिव को अर्पित करो, शिव कभी प्रसन्न नहीं होंगे। अतः शिव मंदिर जाओ तो घर का लोटा और घर का ही शुद्ध जल ले जाकर शिव को अर्पित करो। ऐसा करने से दो प्रकार के दोष समाप्त होते हैं। पहला है वास्तु दोष और दूसरा पितृदोष। दूसरी बात, Mahadev को सादा जल कभी ना चढ़ाएं। घर के शुद्ध जल में थोड़ा पवित्र नदियों का जल अवश्य मिलाएं। नर्मदा और गंगा का जल शिव को बहुत प्रिय है। तीसरी बात, शिवलिंग पर कभी भी गंदा या अशुद्ध जल नहीं चढ़ाना चाहिए। हमेशा साफ और शुद्ध जल का ही प्रयोग करें। सीधे शब्दों में कहूं तो जो जल पीने लायक ना हो उस जल को शिवलिंग पर ना चढ़ाएं। जिस जल को आप पीने लायक समझते हैं, जिस जल को आप पीते हैं, वही जल शिवलिंग पर चढ़ाएं। बाथरूम से लिया गया जल कभी भी शिवलिंग पर ना चढ़ाएं। चौथी बात, शिवलिंग पर जल तांबे के लोटे से अर्पित कर सकते हैं, लेकिन अगर जल में आप थोड़ा सा दूध या अन्य कोई वस्तु मिला रहे हैं तो पीतल के लोटे का प्रयोग करें। साथ ही शिवलिंग पर कभी भी गर्म किया हुआ दूध अर्पित ना करें। गाय का कच्चा दूध ही शिवलिंग पर चढ़ाया जाता है। पांचवी बात, कुंवारी कन्या शिवलिंग को ना छुए। रजस्वला स्त्री की परछाई भी शिवलिंग पर नहीं पड़नी चाहिए। बगैर नहाए धोए बगैर शुद्ध हुए शिवलिंग के पास नहीं जाना चाहिए। जब भी किसी मंदिर में जाएं तो नंगे पैर जाएं। चप्पल जूते मंदिर के बाहर ही निकाल दे। किसी भी मंदिर के अंदर मांस मदिरा का सेवन करके बिल्कुल ना जाए। छठवीं बात, शिवलिंग पर अभिषेक करने के लिए वैसे तो प्राय लोटे का प्रयोग किया जाता है, लेकिन अगर शिवलिंग का अभिषेक गौमुखी यानी श्रृंगी द्वारा किया जाए तो शिव अत्यंत प्रसन्न होते हैं। रुद्राभिषेक के समय अधिकतर लोग श्रृंगी से ही शिवलिंग का अभिषेक करते हैं। सातवीं बात, Shivpuja में शंख, तुलसी, हल्दी, कुमकुम और केतकी के फूलों का उपयोग बिल्कुल नहीं करना चाहिए और साथ ही नारियल पानी भी शिवलिंग पर नहीं चढ़ाया जाता। शिवलिंग की आधी परिक्रमा ही लगाई जाती है, इसका भी ध्यान रखें। आठवीं बात, दोस्तों, वैसे तो Mahadev को जल अत्यंत प्रिय है, लेकिन शिव पुराण में कहा गया है कि जल के साथ साथ दूध, दही, घी, शहद, फलों का रस आदि से भी Mahadev का अभिषेक करना चाहिए। अलग अलग वस्तुओं से अभिषेक करने से अलग अलग मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। लेकिन ध्यान रहे, जिस भी वस्तु से आप शिव का अभिषेक कर रहे हैं वह वस्तु दूषित या गंदी नहीं होनी चाहिए। उस वस्तु में पवित्र नदियों का जल अवश्य मिलाएं। दोस्तों, अब अंत में आप सभी को महाशिवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। हर हर Mahadev.